Welcome to VS Academy. आज हम सर्वोच्च न्यायालय के बारे में कुछ महत्वपूर्ण बातें पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहले आप यह बात जान लीजिए कि जो सर्वोच्च न्यायालय है, इसकी स्थापना 28 जनवरी 1950 को हुई और यह Supreme Court के रूप में स्थापना हुई थी, बट संघीय न्यायालय के रूप में इसकी स्थापना 1935 में ही हो गई थी। और यह डेट याद रखना 28 जनवरी 1950। 26 जनवरी 1950 को अपना संविधान लागू हुआ था और इसके दो दिन बाद ही सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना हुई थी। जो भारत के मुख्य न्यायाधीश और सर्वोच्च न्यायालय मीन्स Supreme Court के जो न्यायाधीश हैं, उनकी नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है और यह हमारे भारतीय संविधान के अनुच्छेद 124 के खंड दो के तहत है। और इसके साथ ही जो सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश हैं, उनकी सेवानिवृत्ति आयु होती है पैंसठ वर्ष। और कितने न्यायाधीश होते हैं कुल? चौंतीस होते हैं मुख्य न्यायाधीश को मिलाकर। और सर्वोच्च न्यायालय के प्रथम जो न्यायाधीश थे, मुख्य न्यायाधीश थे, वो थे हीरालाल जे कानिया। और जो पहली महिला मुख्य न्यायाधीश थी वो थी लीला सेठ। जो यह थे हीरालाल जे कानिया, ये Supreme Court के मुख्य न्यायाधीश थे। और जो यह है लीला सेठ, महिला मुख्य न्यायाधीश, यह उच्च न्यायालय की, हाई कोर्ट की मुख्य न्यायाधीश थी। भारत की Supreme Court के रूप में 28 जनवरी 1950 को स्थापना हुई, यह बात पहले ही बताई जा चुकी है, और 1935 को भारत के संघीय न्यायालय के रूप में। सर्वोच्च न्यायालय के पचासवें मुख्य न्यायाधीश बने हैं धनंजय यशवंत चंद्रचूड़, डी वाई चंद्रचूड़। आठ नवंबर को उनचासवें मुख्य न्यायाधीश यू यू ललित सेवानिवृत्त हुए हैं। मतलब चंद्रचूड़ से पहले ललित, यू यू ललित ने मुख्य न्यायाधीश थे और यू यू ललित ही थे जिन्होंने चंद्रचूड़, डी वाई चंद्रचूड़ के नाम की सिफारिश भेजी थी। आठ नवंबर को, नौ नवंबर को राष्ट्रपति मुर्मू ने उन्हें पद एवं गोपनीयता की शपथ दिलाई। तो 9 नवंबर को डी वाई चंद्रचूड़ को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने शपथ दिलाई है। और जो जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ हैं, इनकी, इन्होंने बहुत ही अहम फैसले लिए हैं और वर्षों से जो यह लंबित राम जन्मभूमि बाबरी मस्जिद विवाद था, इसका फैसला सुनाने वालों में पाँच जजों की बेंच में भी डी वाई चंद्रचूड़ शामिल थे।